Hello everyone, this is Dr S K Singh और आज मैं आपको पढ़ाने वाला नहीं हूँ। आज मैं एक इम्पॉर्टेंट टिप्स के बारे में डिस्कस करेंगे जो हर स्टूडेंट के मन में रहता है कि एग्ज़ाम मेरे दो दिन बच गए, अब इसमें मैं कैसे रिवीजन करूँ, एग्ज़ाम के दिन क्या खाऊँ क्या नहीं खाऊँ, कैसे एग्ज़ाम करूँ। तो वो सब चीज़ हम आज डिस्कस करेंगे। बहुत ही कम टाइम में, पाँच से दस मिनट के अंदर ही हम डिस्कस कर देंगे, क्योंकि कैसे एग्ज़ाम करना है, बिफोर एग्ज़ाम, ड्यूरिंग एग्ज़ाम मैंने बहुत पहले ही आ, वीडियो के थ्रू मैंने आप लोगों से के साथ डिस्कस कर लिया है। तो इस वीडियो में बस मैं पढ़ाऊँगा नहीं, बस मेरी वॉइस आएगी। और इसमें देखिए, अगर आपके दो दिन बच गए हैं एग्ज़ाम में, जैसे सेवेंथ मई को एग्ज़ाम है इस साल, तो आपके पास दो दिन है, तो उस दो दिन में क्या करें और कैसे रिवीजन करें। तो जैसे मैंने किया था मैं आपको अपना SHARE कर रहा हूँ। उसमें मैंने क्या किया था कि जो बायो के एन सी ई आर टी है या जो भी मतलब आपने, मैंने तो पूरा साल एन सी ई आर टी अच्छे से पढ़ा पढ़ा था, पुरानी एन सी ई आर टी और नई एन सी ई आर टी, कोई नोट्स वगैरह मैंने कहीं से इंस्टीट्यूट वगैरह ज्वाइन भी नहीं किया था। खैर, तो आपने, चलो आप अगर ज्वाइन किए हो स्कूल, अपने इंस्टीट्यूट को ज्वाइन किए हो, तो वहाँ पे जो आपने पूरे साल में पढ़ा है उस पूरे नोट्स को रिवाइज़ करें, मतलब बायो फर्स्ट करें, क्योंकि बायो का वेटेज बहुत ज़्यादा है, आपको पता ही होगा। तो पूरा जल्दी जल्दी एक रिवीजन करें। लास्ट टाइम में दो या तीन दिन पहले आप एम सी क्यू सॉल्व ना करें, क्योंकि अगर मान लो कि आप एम सी क्यू सॉल्व करते हो, अगर क्वेश्चन नहीं हो पाता तो खामोखा डिप्रेस हो जाओगे। तो वो सब चीज़ नहीं करना है, हमें डिप्रेशन नहीं करना लानी है और डरना भी नहीं है, बिल्कुल एग्ज़ाम में डरना नहीं है। अगर आप डरोगे तो गलत करने के चांसेस बढ़ जाएंगे, तो बिल्कुल डरना नहीं है, ये आपके ज़िंदगी का फ़ैसला नहीं है। बहुत सारे एग्ज़ाम आपको देने हैं और बहुत सारे लाइफ में बहुत सारे चीज़ें आएंगी, तो बिल्कुल नहीं करना है और एकदम बिल्कुल फ्री माइंड से आपको एग्ज़ाम देना है। बिल्कुल फियर नहीं होना चाहिए, क्योंकि फियर ज़रा सी भी आ जाएगा तो गलत बहुत ज़्यादा चांस हो जाएंगे। तो उस दो दिन अगर है तो मैं अगर एन सी ई आर टी की बात करूं तो आप एन सी ई आर टी में जो इम्पोर्टेंट टॉपिक मैंने बहुत सारे वीडियो में डिस्कस किया हुआ है, जैसे बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन है, इकोलॉजी है, एवोल्यूशन है, रिप्रोडक्शन है, मॉर्फोलॉजी है, तो ये सब लास्ट टाइम में क्या है कि मॉर्फोलॉजी से बहुत सारे एग्जाम्पल बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, एनाटमी जो है ये भी एग्जाम्पल बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, तो उन सब चीज़ों को आप बार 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 रिवाइज़ करें। और फिजिक्स है तो फिजिक्स में सारा एक जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स है, ग्रेविटेशन है, करंट है, मैग्नेटिज्म है, इन सब का एक फार्मूला एक पेज पे लिख लें और उसी फार्मूला को रिवाइज़ करें, क्योंकि आप जब न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तो न्यूमेरिकल मोस्टली फार्मूला बेस्ड होता है, तो फार्मूला आपको याद है तो शायद अप्लाई करके आप कर सकें। केमिस्ट्री में भी यही आप नेम रिएक्शन का एक अलग से पेज पे बना लें और आ, मतलब फिजिकल केमिस्ट्री का एक अलग से फॉर्मूला लिख लें, उसको रिवाइज़ करें। मतलब दो दिन में आपको पूरा रिवाइज़ करना है, कहीं भी एमसीक्यू नहीं करना है। अगर आपने पहले एमसीक्यू किया है तो उस एमसीक्यू को रिवीजन करना है, जैसे एक बार देखना है, नया क्वेश्चन नहीं ट्राई करना है, नया कुछ भी नहीं करना, उस चीज़ को रिवीजन करना है। और जिस दिन आपका एग्ज़ाम है उस दिन आप एक लाइट ब्रेकफास्ट ज़रूर करें, ब्रेकफास्ट करके ज़रूर जाएं ताकि आपके अंदर एनर्जी रहे, आप सोच सके अच्छे से, क्योंकि एप्लीकेशन बेस्ड एग्ज़ाम होता है तो आपके सोचने की क्षमता होनी चाहिए। और एग्ज़ाम के टाइम में क्या करना है आपको, एक चीज़ मैं मिस कर मिस कर दिया था उस अपने वीडियो में कि एग्ज़ाम के टाइम में बीच-बीच में पंद्रह या बीस मिनट में एक डीप ब्रीथ ज़रूर लें। डीप ब्रीथ दो या तीन बार डीप ब्रीथ ज़रूर लें। इससे क्या होगा, जब आप डीप डीप ब्रीदिंग करते हो तो उससे मैक्सिमम ऑक्सीजन जाएगा जो आपके ब्रेन के लिए ज़रूरी है, और ब्रेन में एक मतलब ब्रेन में सोचने की शक्ति आ, आ सकती है। और आप हो सके तो अपने बॉटल में बॉटल ले जाए, पानी का बॉटल, एक छोटा सा बॉटल, उसमें ग्लूकोन डी मिक्स करके ले जाएं, क्योंकि हाँ, हमें आपको पता ही होगा कि ब्रेन के सेल्स को ग्लूकोन डी की ज़रूरत तो होती होती है। और <clears throat> बीच बीच में एक दो घूंट, ज़्यादा नहीं, नहीं तो फिर आप डिस्टर्ब रहेंगे, एग्ज़ाम नहीं कर पाएंगे। डीप ब्रीथ ज़रूर करें, ग्लूकोन डी ज़रूर पिएं बीच बीच में एक एक दो दो घूंट, ताकि आपका ब्रेन बिल्कुल वो रहे, एक्टिव रहे। और लगातार तीन घंटे बिल्कुल दिमाग को ना लगाएं, बीच बीच में आप आंख क्लोज़ करके दो या तीन, एक मिनट या मतलब कि तीस सेकंड या मतलब उससे भी कम भी कर सकते हैं, आंख एक बार बंद करें, दिमाग को रिलैक्स करें और फिर आगे बढ़ें। मैंने क्वेश्चन कैसे करना है पूरा अपने वीडियो, पिछले वीडियो में डिस्कस किया हुआ है, उस मेथड को फॉलो करें। और एकदम आपको डरना नहीं है, गलत नहीं करना है। जो बिल्कुल चारों ऑप्शन में नहीं आए तो उस क्वेश्चन को बिल्कुल छोड़ दीजिए। और इस बार भी N C E R T based question आने वाला है हंड्रेड परसेंट, तो एन सी ई आर टी ज़रूर पढ़ के जाएं। और एग्ज़ाम एग्ज़ाम सेंटर में जैसे आपको सी बी एस ई ने गाइड किया है वो अपने टाइम पे पहुँचें, जो भी उन्होंने कहा है वो ज़रूर करें, बिना कुछ भी चीज़ ना ले जाएं, बेल्ट वेल्ट बिल्कुल ना पहनें, सिंपल होके जाएं और सिंपल से पेपर दें, बिल्कुल फ्री माइंड में, डरना नहीं है। अगर डरोगे तो गलत करोगे, तो गलत नहीं करना है हमें, आराम से दे के आना है, कोई एक हवा नहीं है एग्ज़ाम। और आई होप कि आप लोगों का सिलेक्शन हो, मेरा मेहनत सक्सेस हो, आपकी मेहनत में एक छोटा सा एक आ, पार्ट अगर मैंने आपका हेल्प किया तो मेरा एक मेहनत सक्सेसफुल हो जाएगा। And all the very best, thank you so much for the support and love, thank you so much.